दोस्तों, हमने पिछले अध्याय के अंदर बात की थी जो महात्मा बुद्ध थे, महात्मा बुद्ध के अवशेषों को आठ भागों में बांटा गया था और उन पर अलग-अलग जगह स्तूप बनाए। और आज इस वक्त हम बात करने वाले हैं स्तूप के बारे में कि स्तूप क्या होता है, स्तूप के बारे में जानेंगे और स्तूप कितने प्रकार के होते हैं और स्तूप जो महत्वपूर्ण स्तूप हैं उन सभी स्तूपों के बारे में हम आज चर्चा करने वाले हैं। हम देखते हैं कि जो स्तूप होता है, स्तूप का जो अर्थ होता है किसी वस्तु का ढेर अर्थात मिट्टी का चबूतरा, यानी जो स्तूप का निर्माण मृतक की चिता पर एक मिट्टी का चबूतरा बनाया जाता है। मृतक के जो भी अस्थि अवशेष हैं, उनकी जो महत्वपूर्ण वस्तुएं हैं, उन वस्तुओं जो एक मिट्टी का चबूतरा उस पर बनाया जाता है उसे स्तूप कहा गया है। यानी मृतक की चिता पर एक जो मिट्टी का चबूतरा बनाया जाता है उन्हें हम स्तूप कहते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों, सर्वप्रथम जो स्तूप का उल्लेख हमें ऋग्वेद में देखने को मिलता है। और अब बात करते हैं कि बुद्ध की मृत्यु के बाद आठ स्तूपों का निर्माण किया गया था। और अब हम देखते हैं कि कालांतर के अंदर जो मौर्य शासक था अशोक, अशोक ने चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण करवाया था। अशोक ने एक कलिंग, कलिंग का जो युद्ध किया था दो सौ इकसठ बीसी में, उस समय जो मौर्य सम्रा-, सम्राट था अशोक, अशोक ने उस युद्ध के अंदर जो रणघोष हैं, जो बेरीघोष हैं, इन जो इस नीति को त्याग कर इन्होंने धम्म युद्ध, जो धम्म घोष की नीति अपनाई थी, जो धम्म घोष की नीति इन्होंने अपनाई थी। तो हम अब बात करने वाले हैं जो अब देखते हैं कि स्तूप कितने प्रकार के होते हैं, इन सब के बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं जो शारीरिक स्तूप, जो शारीरिक स्तूप होता है ये इसे प्रधान स्तूप भी कहते हैं, क्योंकि जो शारीरिक स्तूप होते हैं ये महात्मा बुद्ध के शरीर, धातु, केश, दंत आदि उनसे संबंधित जो वस्तुएं होती हैं उन पर स्तूप का निर्माण करवाया जाता है, तो उन्हें शारीरिक स्तूप कहा गया है। दूसरा है पारिभोगिक स्तूप, यानी जो भोग की वस्तुएं हैं, यानी जो महात्मा बुद्ध की जो उपयोग की वस्तुएं हैं जैसे भिक्षा पात्र, चीवर और पादुका, संधारी आदि पर जो स्तूप बनाया जाता है उन्हें पारिभोगिक स्तूप कहते हैं। तीसरा है उद्देशिका स्तूप, यानी उद्देशिका स्तूप वो स्तूप होते हैं जो महात्मा बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण घटनाओं की स्मृति से ये उन, उन सभी स्थानों से संबंधित होते हैं। और चौथा है पूजार्थक स्तूप, यानी महात्मा बुद्ध के जो राजा महाराजा जो थे और जो धनी व्यक्ति थे उनके द्वारा श्रद्धा स्वरूप तीर्थ स्थानों पर इनका निर्माण किया गया है। तो दोस्तों हमने कितने प्रकार के स्तूप होते हैं इनके बारे में हमने मुख्य रूप से बात की। और अब देखते हैं कि जो बिहार है ना, ये भिक्षुओं के आवास स्थल, इनको बिहार कहा गया है, यानी जहाँ भिक्षु रहते थे उनको बिहार कहा गया है। और अब हम बात करते हैं तो जो महत्वपूर्ण स्तूप हैं उन सभी स्तूपों के बारे में। तो देखते हैं सबसे पहले भरूत का स्तूप। भरूत का स्तूप ये जो इसका निर्माण अशोक द्वारा करवाया गया था, जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में इसका निर्माण करवाया गया था। और अब देखते हैं कि ये भरूत स्तूप जो कहाँ पे है, ये मध्य प्रदेश राज्य में सतना जिला वहाँ पे स्थित एक गांव है, जो अपने प्राचीन बौद्ध स्तूप, कलाकृतियाँ एवं अन्य पुरातात्विक वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध हैं। यहाँ पे ये स्तूप हैं और यहाँ एक बौद्ध स्तूप के भग्नावशेष प्राप्त हुए हैं। अलेक्जेंडर कनिंघम ने सर्वप्रथम अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इस स्थल का पता लगाया है। किस स्थल का? भरूत स्तूप का वहाँ का पता लगाया। यहाँ से प्राप्त पुरातात्विक महत्व की कुछ वस्तुओं को कोलकाता भारतीय संग्रहालय में तथा कुछ वस्तुओं को अन्य प्रयागराज के संग्रहालय में रखा गया है। तो दोस्तों हमने देखा है भरूत स्तूप के बारे में, और विशेष बात इस पर कि इसकी जो वेदिका है, वेदिका के ऊपर अजातशत्रु जो भगवान बुद्ध की वंदना करता हुआ दिखाई गया है। तो ये महत्वपूर्ण है कि ऐसे एग्जाम में सवाल आते हैं कि किस स्तूप पर उसकी वेदिका पर अजातशत्रु को भगवान बुद्ध की वंदना करता हुआ दिखाया गया, तो ये है भरूत स्तूप, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अब एक अलग फैक्ट देखते हैं कि जो अनाथ पिंडक था, इन्होंने जेतवन विहार बौद्ध संघ को दान दिया था। और ये जेतवन विहार कहाँ है? ये है श्रावस्ती में। कहाँ? श्रावस्ती के अंदर। तो हमें ये भी फैक्ट देखना है दोस्तों। और अब हम बात करेंगे अमरावती स्तूप के बारे में। हम बात करते हैं तो ये अमरावती स्तूप, ये जो इसका प्राचीन नाम धान्य कटक था, ये धान्य कटक जो गुंटूर जिला आंध्र प्रदेश के अंदर स्थित है। और ये अमरावती स्तूप जो कृष्णा नदी के किनारे बना हुआ है। और बात करते हैं निर्माण का, तो सातवाहनों ने इसका निर्माण करवाया था, सातवाहनों ने इसका निर्माण करवाया था। और यहाँ पे विशेष बात है कि पत्थर की जगह संगमरमर का प्रयोग हुआ है, पत्थर की जगह संगमरमर का यहाँ पे प्रयोग हुआ है। तो हमें ये फैक्ट भी देखना है। और अब बात करेंगे धमेक स्तूप के बारे में, लेकिन इससे पहले हम जान लेते हैं अजंता के जो बौद्ध धर्म के जो महानतम केंद्र हैं, ये अमरावती व नागार्जुनी कोंडा हैं।
अब बात करेंगे दोस्तों हम धमेक स्तूप के बारे में। तो बात करते हैं धमेक स्तूप के बारे में, तो ये इसको सारनाथ स्तूप भी कहा गया है। सारनाथ के अंदर ये आया हुआ है, जो यूपी उत्तर प्रदेश के जो वाराणसी जिला है वहाँ पे इस स्तूप का निर्माण किया गया है। तो देखते हैं कि जो इसका निर्माण गुप्त शासकों द्वारा किया गया। और सबसे अलग महत्वपूर्ण बात है इसके अंदर धमेक स्तूप के अंदर कि इसके जो चबूतरों के स्थान पर धरातल पर इसका निर्माण किया गया है, यानी जो चबूतरा है उसके स्थान पर धरातल पर इसका निर्माण किया गया है। तो और देखते हैं सांची स्तूप के बारे में। तो सांची स्तूप बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये ये एमपी के अंदर आया हुआ है, जो रायसेन जिला है, एमपी का रायसेन जो जिला है वहाँ पे इसका निर्माण हुआ है। और जो इसका निर्माण अशोक द्वारा करवाया गया है और ये तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में इसका निर्माण हुआ था। और बात करते हैं तो ये जो सांची स्तूप है ये सबसे बड़ा और सर्वश्रेष्ठ स्तूप माना गया है, यानी जो उत्तरी पूर्वी भारत में स्थित सबसे पुराना स्तूप है और सबसे बड़ा और सबसे श्रेष्ठ स्तूप माना गया है। इसकी खुदाई में सारिपुत्र के अवशेष मिले हैं। किसके? इस सारनाथ स्तूप की खुदाई के अंदर। अब बात करेंगे बोरोबुदुर स्तूप के बारे में। तो बोरोबुदुर स्तूप मध्य जावा के अंदर इंडोनेशिया में आया हुआ है। इसका निर्माण शैलेंद्र राजाओं द्वारा किया गया और विश्व का सबसे बड़ा और अपने आकार प्रकार का इस एकमात्र ये स्तूप माना गया है। और अब देखते हैं तो हम चैत्य के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। चैत्य एक पवित्र कक्ष जिसमें छोटा स्तूप होता उसे दागोब कहा गया है। और जो चैत्य होते थे ना, एक पवित्र कक्ष है, उसके अंदर छोटा स्तूप बना हुआ और उसे दागोब कहा गया है। और अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध चैत्य है काले का चैत्य। और अब बात करते हैं तो दोस्तों हम सांची के स्तूप के बारे में बात करते हैं तो इसको महास्तूप के नाम से भी इसको पुकारा जाता है, यानी ये प्रसिद्ध महास्तूप के नाम से भी ये प्रसिद्ध हैं। और इसका जो पुनर्निर्माण के बारे में, सांची स्तूप के जो पुनर्निर्माण के बारे में बात करते हैं तो पुष्यमित्र शुंग हैं, शुंग वंश का शासक, इन्होंने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। और विशेष बात देखते हैं तो इसके अंदर पत्थर जो लगाया गया है, यानी पत्थर लगाया बाद में ये पुष्यमित्र शुंग द्वारा इसमें पत्थर लगाया गया है। और अगर हम बात करते हैं तो अब कुछ हम फैक्ट देख लेते हैं। भारत का सबसे प्राचीन स्तूप पिपरहरवा जो बस्ती उत्तर प्रदेश में स्थित है, ये स्तूप प्राक मौर्य युगीन है। इसकी जो चौड़ाई है 22 फुट और व्यास 116 फुट है। इस स्तूप के अंदर एक मंजूसा में buddha के अवशेष रखे पाए गए हैं। और दूसरा, भरहुत के स्तूप की खोज अठारह में अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा सतना जो मध्य प्रदेश में की गई थी, यह हमने अभी देखा है। और buddha के भस्मों पर स्थित इस स्तूप के लकड़ी के जंगले को शुंग शासकों ने पत्थर के जंगले में परिवर्तित किया।
तीसरा सांची का स्तूप रायसेन मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ कुल स्तूपों की संख्या तीन है। सबसे बड़ा स्तूप महास्तूप के नाम से प्रसिद्ध है। सांची के स्तूप का ढांचा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व अशोक द्वारा बनाया गया। शुंग शासकों द्वारा इसको विस्तृत किया गया। सांची के स्तूप की पक्की ईंटों की मूल संरचना शुंग काल में पत्थर का आवरण चढ़ाया गया। इसके एक और जंगले व तोरण द्वार आंध्र सातवाहन युग में बनाए गए। bodhgaya स्तूप बिहार के अंदर है। इसकी नींव सम्राट अशोक द्वारा रखी गई, लेकिन निर्माण उत्तर मौर्य युग में पूर्ण हुआ। इस स्तूप में लगभग तीस जंगले हैं। अमरावती स्तूप आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में कृष्णा नदी के दक्षिणी तट पर द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में निर्मित किया गया। अमरावती स्तूप का प्राचीन नाम धान्य कटक था। इस स्तूप की खोज सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने की। अमरावती स्तूप घंटाकृति में बना है। इस स्तूप में पाषाण के स्थान पर संगमरमर का प्रयोग किया गया। नागार्जुन कोंडा स्तूप आंध्र प्रदेश में 1926 में खोजा गया। इसका निर्माण इक्ष्वाकु वंशीय शासकों ने किया। अब हम चित्र द्वारा महत्वपूर्ण स्तूप हैं उनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। शांति स्तूप जो इस तरह से बना हुआ है, ये राजगीर बिहार, ये अजातशत्रु द्वारा इसका निर्माण किया गया और विश्व का सबसे ऊंचा विश्व शांति स्तूप कहलाता है। ये सांची स्तूप जो सांची के अंदर मध्य प्रदेश अशोक द्वारा इसका निर्माण किया गया। और अब बात करते हैं तो शांति स्तूप वैशाली बिहार में स्थित है। महाबोधि मंदिर bodhgaya ये बिहार के अंदर। धमेक स्तूप सारनाथ के अंदर उत्तर प्रदेश में। एक शांति स्तूप लेह के अंदर कश्मीर के अंदर, अमरावती आंध्र प्रदेश के अंदर, महास्तूप थोटलाकोंडा आंध्र प्रदेश के अंदर। और अब बात करते हैं बाबीकोंडा स्तूप, बाबीकोंडा यह आंध्र प्रदेश के अंदर स्थित है। अब बात करेंगे दोस्तों बोध_मठ के बारे में। भारत का सबसे बड़ा बोध_मठ कहाँ पे स्थित है? यह अरुणाचल प्रदेश के अंदर स्थित है। बौद्ध मठों में पर्व नामक एक समारोह आयोजित होता था, जो वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराध की स्वीकृति होता था। यानी वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा जो अपराध किए गए थे उन अपराध की जो वहाँ स्वीकार किए जाते थे और वहाँ पे ये समारोह आयोजित होता था। अब देखते हैं थोड़ा चैत्य और विहार में अंतर। चैत्य क्या होता है, विहार क्या होता है। चैत्य के बारे में बात करते हैं तो बौद्ध भिक्षुओं का ये पूजा स्थल होता था और विहार के बारे में देखते हैं तो ये बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थल होता था। ये मुख्य रूप से अंतर है। दोस्तों हमने इस अध्याय के अंदर बौद्ध स्तूपों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की है। आगे अध्याय के अंदर जो बौद्ध धर्म से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत हैं उन सबकी स्रोतों के बारे में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना और मेरे इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। धन्यवाद।